हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कैसे दो मिनट में हम ऑनलाइन IPO अप्लाई कर, करते हैं। एग्जांपल के तौर पे हम ICICI bank और HDFC bank देखेंगे। सो let's start. सो पहले हम लॉगिन करेंगे ICICI bank में। पर्सनल सेक्शन में जाएंगे, लॉगिन सेक्शन, पर्सनल सेक्शन, उसमें हम हमारा यूज़र आईडी और पासवर्ड डालेंगे। सो फ्रेंड्स, ये बेसिकली हम ASBA के थ्रू अप्लाई करेंगे। अराउंड 53 बैंक से जो ये फैसिलिटी ऑफर करती है, uh, उसकी लिस्ट आपको सेबी की वेबसाइट में मिल जाएगी। सो, ये हमने लॉगिन किया, फिर यहाँ पे हम इन्वेस्टमेंट एंड इंश्योरेंस सेक्शन में इन्वेस्ट ऑनलाइन पे क्लिक करेंगे और फिर ये सेक्शन में आ जाएंगे online IPO rights and call money. यहाँ पे हम आ, हमारा रिक्वायर्ड ऑप्शन सिलेक्ट करेंगे, IPO के लिए अप्लाई करना है या rightsissue के लिए या Call money के लिए, ठीक है। और प्रोसीड पे क्लिक करेंगे हम, प्रोसीड। फिर यहाँ पे जो भी ऑन गोइंग IPOs है वहाँ उसकी लिस्ट मिलेगी और हमें वहाँ से सिलेक्ट करना है हमारा रिक्वायर्ड IPO। से फॉर एग्जांपल यहाँ पे हमने ज्योति CNC automation IPO पे क्लिक किया। कैटेगरी सिलेक्ट करनी है, रिटेल या HNI। हमारा depository जहाँ पे हमारा dp का अकाउंट है, demat account है, nsdl या cdsl। मेरा अकाउंट यहाँ पे cdsl में है तो मैं cdsl क्लिक करूँगा। फिर dp ID और dp account number में डालूँगा। हमारा 16 डिजिट का वो रहता है, वो हमारा बेनिफिशियरी अकाउंट नंबर। फिर क्वांटिटी सिलेक्ट करना है और कट ऑफ पे क्लिक करना है और सबमिट करना है। फिर कंफर्मेशन का ऑप्शन यहाँ पे आएगा, आ, सारी डिटेल्स हमें देखनी है और कंफर्म पे क्लिक करना है और ये हमारा IPO एप्लीकेशन हो गया। हमें यहाँ पे ऑर्डर बुक में यहाँ पे हम हमें हमारा स्टेटस मिलेगा। यहाँ पे दिख रहा है कि ट्रांजैक्शन स्टेटस एग्जीक्यूटेड। फिर इसे हमें सपोज़ विड्रॉ करना है तो हम विड्रॉ भी कर सकते हैं, या रिवाइज बिड सबमिट करनी है तो रिवाइज्ड बिड भी सबमिट कर सकते हैं। ओके, ट्रांजैक्शन पे क्लिक किया, फिर यहाँ पे authorize bid, let's withdraw the application, sure to withdraw, okay. So withdrawal request successful. इसी तरह हम HDFC bank में के थ्रू भी कर सकते हैं। लॉगिन पे netbanking सिलेक्ट किया, फिर यहाँ पे आईडी और पासवर्ड हमने डाला। सो, ये सभी बैंक में सिमिलर प्रोसीजर रहेगी, 19-20 का फ़र्क रहेगा, एक दो डिटेल्स ज़्यादा कम डालनी रहेगी, बाकी procedure will be the same everywhere. So यहाँ पे हम रिक्वेस्ट सेक्शन में जाएंगे। रिक्वेस्ट सेक्शन में लास्ट में IPO rightsissue, हमारा अकाउंट सिलेक्ट करेंगे, bank account, कंटिन्यू।
Okay, so I want to apply for IPO या rights, तो में से कोई भी सिलेक्ट कीजिए आप। IPO के लिए हम अप्लाई कर रहे हैं इसलिए IPO में सिलेक्ट करेंगे। और यहाँ पे सेम वो जो भी ऑनगोइंग IPO है वो लिस्टेड रहेगा और एक्शन सेक्शन में अप्लाई पे क्लिक करना है। और डिटेल्स वेरीफाई कीजिए, यहाँ पे डिटेल्स आप अपनी भरे, आपका demat account कौन सी depository में है, DP name, DP ID, beneficiary account, और फिर नीचे हम बिड क्वांटिटी डालेंगे, कितना, कितने लॉट्स में अप्लाई करना है वो डालेंगे और proceed. So that was it. देखा हमने कैसे दो मिनट में हमने IPO में अप्लाई कर दिया और ये अमाउंट uh, हमारे bank account में ब्लॉक रहेगा, it won't be debited. अगर आपको अलॉटमेंट मिलता है only then it will be debited. Okay, so I hope आपको मेरी ये Video पसंद आई, आपको यूज़फुल लगी हो तो please like, comment and subscribe to my channel NaNiMaFisdom, and thanks for watching.